हेलो फ्रेंद्स, हाव यू अल, वेलकम तु माइ आर्ट एंड क्राफ्ट चैनल, मैसेल्फ हिमानी शर्मा आके की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी सभी व्यूवर्स से रिक्वस्ट है अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके बैल बटन पे क्लिक कर लीजिए लेट्स स्टार्ट अवर वीडियो आज के टॉपिक में हम स्टिल लाइब बनाने वाले हैं और यहां जो मैं स्टिल लाइब बना ली हूँ वो मैमोरी से बनाएंगे तो हमारे सामने कोई अब्जेक्ट नहीं रखा है हम मैमोरी बेस पर अपनी स्टिल लाइब स्टार्ट कर रहे हैं आज को душपि लेंगे उसके लिए मैंने स्टिल लाइंट 6 इंचिस के लिए है तो पहले मैंने यहांपर 6 इंचिस की सेंटल hackers को डौई कर लिया है लाइब के टॉप पार्ट फर हम तो टॉ इंचिस की दोनों साइट लाइब टॉप लेरांगे तो यहां हमने सबसे उपर से half inches पर mark किया है और इसी mark के उपर one and a half inch one side and one and a half inch other side टोटल three inches की line हमें draw करनी है इसके बाद center line पे सबसे उपर वाले points से ही two inches पर, three inches पर और four inches पर हम एक-एक mark कर लेंगे तो यहां पर हमने two inches पर mark किया है फिर three पे और फिर four पे एक-एक inches का gap है इन सभी points के बीच में जो first mark हमने किया है उस पर हम three and a half inches की line one side and three and a half inches की line other side टोटल seven inches की line को draw कर लेंगे बीच वाला point छोड़के जो नीचे वाला mark किया है उस पर भी हमें seven inches की total line draw कर लेनी है सबसे नीचे bottom part पर हम one-one inches का line को draw कर लेंगे और अब हमें अपने object को shape देनी है तो यहां shape देनी के लिए सबसे उपर वाला जो हमने mark किया था इसकी line को हम आपस में मिला देंगे और top part पर थोड़ा सा over shape देते हुए गोलाई देनी है तो यहां मैंने बहुत minor सा mark लिया है one-four पर और उतना ही नीचे की दरब भी ले लिया है और इसको हम गोलाई से मिला रहे हैं इसके बार जो हमने lines draw कर रखी हैं उनको हमें गोलाई से मिलाना है इसके लिए हम सबसे नीचे वाले part से जो हमने 7 inches की line draw की दी वहां तक गोलाई देंगे फिर इस गोलाई को straightly draw करेंगे और फिर उपर वाले part को गोलाई से मिला देंगे इसी process से हमें दूसरी side भी अपने object की गोलाई देनी है यह पार्ट complete करने के बाद जो bottom part है हमारा इसको भी हम हलका सा गोलाई में शेप देंगे थोड़ा सही curve करना है या हमें ज्यादा शेप नहीं देनी है और जो सबसे उपर हमने line draw की थी वहां पर भी हलका सा curve कर के इसको शेप देंगे first object हमारा complete हो गया है इसकी जितनी भी margins lines हमने draw की थी उसको हमें erase कर देना है first object complete करने के बाद हम second object बनाएंगी जिसके लिए हमने first object के आगे side part पर 5 inches की line draw की है top part पर हम जो margin ले रहे हैं वो है 11 inches both side तो total हमारी 2 inches की line हमें draw करनी है उसके बाद उपर पार्ट से one and a half inches पर mark करेंगे और फिर इस one and a half inches के mark से हम two inches पर mark कर लेंगे और सबसे नीची पार्ट पर हमारा half inches का mark हमारा already हमें मिल गया है अब हमें इस उपर वाले पार्ट पर थोड़ा सा curve देके top part की shape देनी होगी हलका से इसको गुलाई देकर हम over shape draw कर लेते हैं इसके बाद जो हमने one and a half inches का mark लिया था उस पर half half inches both side total one inches की line draw कर लेंगे और जो उसके नीचे two inches वाले mark है उस पर two two inches both side तो यहाँ पर हमने total four inches की line draw की bottom से उपर जो हमारा half inches का mark है महाँ पर हमने half half inches both side यानि की total one inches की line लिया है और इस line के सबसे नीचे bottom part पर one one inches both side तो total two inches की line draw करके हम अपने पूरे object को shape देंगे तो जो हमने margin lines draw की है उपर की three lines को अंदर की तरफ curve करके हम shape देंगे दोनों side से और जो नीचे वाला part है उसमें हम नीचे की side से गुलाई देंगे तो यहाँ पर जो हमारा बड़ी बारी margin है वहाँ से हम नीचे half inches वाले point पर गुलाई से shape देंगे और last हम bottom को draw कर लेंगे तो यहाँ पर हमने इस object की तली बना ली है अब इस line को हम जो bottom part है उसको थोड़ा सा curve करके shape दे रहे हैं आप जो नीचे वाले object को भी raise करना होगा जो दूसरी side वाला object हम draw करने वाले हैं उसके लिए हमने 2 and a half inches की line base line दी है टॉप part के लिए 1 and a half inches both side total 3 inches की line लेंगे और bottom part के लिए हम 11 inches both side तो total 2 inches की line को draw कर लेंगे अब यहाँ पर हमें cup की drawing कर रहे हैं तो बस पहले हमें lines को shape में मिला लेना है उपर वाले part को curve कर लेंगे और नीचे वाले part के लिए हमने 1 fourth margin लिया है जिसको हम तली के लिए बनाएंगे तो यहाँ पर हम उपर वाले part को curve करके cup की उपर की collide draw कर रहे हैं तम वाले part पर हम तली को थोड़ा सा curve करेंगे और फिर हम इसकी नीचे वाले part को हल्किसी shape देते हुए complete कर लेंगे cup के लिए अब हमें side में handle draw करना है यहाँ पर हम simple सा handle draw कर लेते हैं और इसी के साथ हमारा यह object भी complete हो गया है जितनी भी हमने margin line draw गी है इनको भी हम erase कर लेंगे अगर आपको मेरी अब तक की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक बटन को अभी प्रेस कर लीजे और जिन वीवर्स ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके bell बटन को क्लिक कर लीजे इससे मेरी सभी वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो हमारा ये आज का still life जो हमने अपनी memory से objects बना के complete किया है उसकी sketching complete हो गई है second part में हम इसी object drawing में color करेंगे तो next video के लिए आप तयार रहेएगा तब तक आप ये sketching complete कर लीजे thank you so much for watching my video मिलती हूँ आपसे next video में तब तक के लिए बाइ take care and have a nice time